नमस्क्रार मैं अंजले मिश्रा स्वागत है आप सभी का दर्यूज में आपको दाने कि असुत उद्दीन ओवेसी के भाई अखबर उद्दीन ओवेसी ने एक बाई फिर भड़काव बयान दिया है जुसे लेकर बीज़ेपी के नेता गौरव भाटिया ने उन पर जम कर वाले हैं जिसे लेकर सभी पार्टिया जोर शोर से अपना प्रचार प्रसार करने में लगी हुई है कई नेता एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाते हुए भी दिखाई दे रहे हैं तो वही एम नेता अकवरुदीन ओवेसी द्वारा कल हाइद्राबाद में अपनी सारवजनिक रैली के दोरा आज एक पुलिस अधिकारी को धंकी देने का मामला सामने आया है जिसके बाद आज भाजपा के राश्च्ट्रिया प्रवक्ता गौरब भाटिया ने अकवरुदीन ओवेसी पर निशाना सादा और भाटिया ने कहा कि कानून के उपर कोई नहीं ह है अगर वर्दी अपना काम करने लगेगी तो इनकी सारी हेकड़ी निकल जाएगी और क्या कुछ कहा है गौरब भाटिया ने जरा एक बास सुनिए चाहे असदुदीन ओवेसी हो चाहे अकबरुदीन ओवेसी हो यह लोग केवल भड़काओ बात करते हैं संविधान को तार ने आया है इतना जरूर कहा कहना चाहूंगा उन्होंने बोला कोई माइका लाल पैदा नहीं हुआ मुझे रोकने के लिए तो जब भारत माता के लाल वर्दी पहन के आते हैं और कानून तोड़ने वालों को दस डंडे मारते हो और गिनते एक हैं तो वर्दी का रसूक भी पता चलता है और ऐसे अभद्र जो बयान देते हैं उनको अपनी हैसियत भी पता चलती है कानून से उपर कोई व्यक्ति है नहीं और वर्दी का रसूक ऐसा है जो ये व्यक्तव बोल रहे हैं अगर वर्दी अपना काम करने लगी तो इनकी सारी हेकड़ी निकल जाएगी तो जैसा कि आपने सुना कि गौर्ण बाटिया ने साफ तोर पर कहा है कि कानून के उपर कोई नहीं है कानून जो है सबके लिए बराबर है और अगर वर्दी वाले अपना काम करने लगेंगे तो इनकी जितनी हेकड़ी है ये सारी हेकड़ी जो है वो निकल जाएगी तो ऐ सब्सक्राइब करने को कहा था और इसी बात पर भड़क गए तो इसके बात आपको बतादे कि मामले को लेकर रोहित रजू डिस साउथ इस्ट जोन संतोष नगर की शिकायत पर नेतक बुरुदिन ओवेसी के खिलाव मामला दर्ज किया गया है और मामला IPC की धारा 335 और अ वैसे में आखिर अगवरुदिन ओएसी द्वारा क्या कहा गया था और किस तरीके से जो है पुलिस को वह ट्रीट करते नजर आए थे इंस्पेक्टर्स आप घड़ी है मेरे पास या मेरी घड़ी आपको दिए फिर चलिए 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 क्या गोलिया चाखों की बात सुनके समझे के कमजोर हो गया अभी भी भूत इम्मत है चेलोगा बढ़े आके ठेरे पांच मिनट ये भी बोलूगा बोलूगा पांच मिनट कोई माय का लाल पाइदा नहीं हूँ आ मुझे रोकने के लिए सयना चनरान गुट्टा बता दो इशारा कर दिया तब दोर ना पड़ेगा दोर आए मैं आपसे यही कह रहा हूँ कैसी आते हमारे तेहाद को कमलार करने के लिए होश यार रहो यह चाते हैं के अकबर अद्दीन वैसी से मुखाबला करने वाला कोई नहीं है तो यह लोग कैनिडेट बन कर आ रहे हैं आजाओ देख लेते हैं तुम जीते हैं हम तो आपसे यही कह रहा था मुनजब रहो मुट्व रहो जमात ताखत है जमात को मजबूत रहो तो जैसा कि आपने इस वीडियो में साफ तोर पर देखा कि वह भड़क जाते हैं भड़क कर कहने लगते हैं कि मैं बोलूंगा मैं अपनी घड़ी आपको दे दूं क्या और उसके बाद वहाँ पर आगे की तरफ बढ़ते हैं और इस तरीके से इशारा करके वापस आते हैं और भड़का उवयान देते हैं और कहते हैं कि हमें कमजोर समझा क्या अगर एक इशारा कर दूंगा तो यहाँ पर भागने की जरूरत तुम्हें पढ़ जाएगी क्या भगाएं और इस तरीके से फिर वह आगे कहते हैं कि इसी तरीके से हमें रोकने की प्रयास द्रेन के द्वारा किया जाता है अभी पांच मिनेट हमें पांच मिनेट और बोलूंगा कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ है जो मुझे यहाँ पर रोक के दिखा दे आपको बत नहीं है। कि अ इस तरीके से ब्यान दे रहे हैं किए किये हुए त्वने भाई के बयान पर एयम नेता और प्रतिक्रिया और इनका बचाउ किया क्या कुछ आधा और वेसी रहें अब आप एक अदमी स्पीश दे रहा है, बन करो, टाइम हो गया, ये क्या है, पांच मिनिट है भी मेरे को, और पांच मिनिट में बहुत कुछ बोला जाता है अब आप सुनिये, प्रोसीडिंग्स अद्रिटर्निंग आफसर 67 चंद्राइंगोट एसमेले कौस्टेंशी हदराबाद, प्रेजेंट स्री एम सुरिया पकाश, रिटर्निंग आफसर की साइन का लेटर है, इट इस ओर्डर और परमिटेट टू कंड़क लास पारग्राफ प सुनिये, सुनिये, सुनिये एक बाद, मैं अगर दस बजे, दस बच के एक मिनट हो रहा, तो आपको पूरा राइट है मेरे को आके रोकने का, आप दस बजने के लिए पांच मिनट बाखी है, आप मेरे डाइस पे चड़े आते, क्या बात है भाई, क्यूं, ये खानून MCC, ECI का आप खुद पर्मिशन आरो दे रहा है और पांच मिनट पहले बन कर दो बोलते आप क्या करना फिर हम लेकिन अच्छे तरीके ने अच्छे तरीके ने आप एक अदमी स्पीश दे रहा है बन करो टाइम हो गया ये क्या है क्या है बोली आप अगर आप उनके खिलाब आक्शन नहीं लेंगे क्या अगर मैं दस बच के एक मिनट हो रहा आप करी आक्शन लीजिए कौन रोकर आपको आप मेरे डाइस पे खड़े होके बोलते बन करो टाइम हो गया ये क्या है क्या है ये कैसा बिहेविर ये बताइए आप आप खुद बताइए मैं अगर एदस बच के एक मिनट हो गया तो आपको पुरा राइट है पांच मिनट है भी मेरे को और पांच मिनट में बहुत कुछ बोला जाता है एक स्पीकर के लिए ओपनिंग स्टेट्मेंट और कंक्लूजन इंपॉर्टन है था बहुत आप पांच मिनट पहले पर बन करो टाइम हो गया बन करो टाइम हो गया और एसी आई के कैमराज है आप कैमराज से पूछो ना जो अब्जरवर्स है ते महाँ पे एसी आई कैमराज हमारे को फालो करते अदियातरा करें तो फालो करते पॉलिस का कैमरा फालो करता अब तो पॉलिस वाले फोटों लेके चेक करते कि इसमें इनके खलाब कुछ केसिस है का देख लो आप पांच मिनट पहले बन कर दो बो बोलते तो ECI को चाहिए इंक्वाइरी करें, हम तो डिमांड करेंगे, ECI से इंक्वाइरी करें, क्यूं हमारे को बन करो बोले 5 मिनिट पहले, उन्हों हमारे डाइस पर चड़के क्यूं बोले बन करो, टाइम हो गया बोलके, पर्मिशन का कॉपी है मैं दे सकता हूँ आप लोगो, मे कैसा कि आपने सुना हो, इसी ने मामने को लेकर कहा कि अगर समय रात के 10 बच के 1 मिनिट हो रहा होता, तो आपके पास हमें रोकने का पूरा अधिकार है, जब 5 मिनिट बचे थे तो वह मंच पर आखर क्यूं आए, कानून इजाज़त दे रहा है, और आप हमें 5 मिनिट पहल है, तो महत्वपूर्ण होता है, और इस तरीके से जो ओवेसी जो है, वो अपने वाई का बचाओ करते नजार आए, तो आपने देखा हो कि कि तरीके से अगवर्दुन ओवेसी जो है, अब तेलांगनाक विवदानसमा चुनाव को लेकर व्यानबाजियों का दोर लगातार जारी देखने के लेवल रहा है, इस भी श्तीखी प्रतिक्रिया और वियानबाजिया भी जमकर की जा रही है, बीजेपी ने भी इस मामले पर प्रतिक्रिया दी है, तो वहीं अगर आप देखेंगे तो बाकी नेताओ के द्वारा भी इस मामले को लेकर प्रतिक्रिया जो है तो ऐसे में आपको यह जो पूरा मामZA यह बड़े विस्तार से से बताया है कि यह पूरा वाम gegangen बाजी लीयां यह उटिकरिया आई है बभी जो कोवें ऐसे में पूरां संसरा कर नोचा जिए घिए गल से लख्या परूंन है